नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। देश भर में किसान मजदूरों ने मनाया काला दिवस, जगह जगह फूके गए मोदी सरकार के पुतले। क्यों पीएम गरीब कल्याण बीमा योजना के तहत केवल शून्य दशमलव शून्य एक तीन प्रतिशत हेल्थ केयर वर्कर्स को ही लाभ मिला है। हमारी तीसरी खबर यूपी से, जहां पर उन्नाव में सब्जी विक्रेता के परिवार ने इकलौता कमाने वाला गंवाया, दो पुलिसकर्मियों की गिरफ्तारी। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में नहीं रुक रहा मौत का सिलसिला, फिर 24 घंटों में चार हजार एक सौ सत्तावन लोगों की मौत। आज यानी बुधवार 26 मई को दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे किसान आंदोलन के 6 महीने पूरा होने और केंद्र की मोदी सरकार के 7 साल पूरा होने पर संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर देश भर में काला दिवस मनाया गया। इसके तहत जगह-जगह मोदी सरकार के पुतले फूके जा रहे हैं और लोग अपनी गाड़ियों और घरों पर भी काले झंडे लगाकर विरोध जता रहे हैं। किसानों के साथ ही अनेक मजदूर संगठन, लोकतांत्रिक जनवादी संगठन एवं कई दलों ने विरोध दिवस का समर्थन किया। इन सबका कहना है कि 26 मई को काला दिवस सरकार की दमनकारी नीतियों के खिलाफ आवाज तेज करने का दिन है। आंदोलनकारियों ने कहा, जहां एक तरफ किसान हैं, हर मौसम में हर स्थिति में अपने आप को मजबूत रखते हुए दिल्ली की सीमाओं पर 6 महीनों से संघर्ष कर रहे हैं, उसके विपरीत केंद्र की मोदी सरकार पिछले 7 सालों से किसानों समेत समाज के हर वर्ग का गहरा शोषण कर रही है। आज का दिन देश के तमाम जनवादी संगठन विरोध दिवस के तौर पर मना रहे हैं। वह केंद्र सरकार को एक सीधा संदेश दे रहे हैं कि लोकतंत्र में लोग बड़ा होता है, तंत्र नहीं। तन्वी सिंह और अनुषा आर ने सरकारी अस्पतालों और स्वास्थ्य दे-, देखभाल केंद्रों में कोविड 19 से लड़ने वाले स्वास्थ्य कर्मियों के लिए बनी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण बीमा योजना के डिजाइन और उसके कार्यान्वयन में मौजूद खामियों को उजागर करते हुए बताया कि स्वास्थ्य देखभाल कर्मी जो महामारी का मुकाबला करने के लिए सबसे आगे है, उनके लिए योजना का लाभ सुनिश्चित करने के लिए इन खामियों को तत्काल ठीक करना क्यों जरूरी है। 27 मार्च 2020 को केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने 1.7 लाख करोड़ रुपए के एक कोविड राहत पैकेज को पेश किया था। इसके भारत, इसमें भारत के लगभग 22 लाख स्वास्थ्य कर्मियों का बीमा कवर शामिल है। पैकेज जिसे सरकारी अस्पतालों और स्वास्थ्य देखभाल केंद्रों में कोविड 19 से लड़ने वाले स्वास्थ्य कर्मियों के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण बीमा योजना के रूप में जाना जाता है, वह अप्रैल 2021 में समाप्त हो गया, जिसे, जिसके बाद में एक अन्य वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया था। इस पैकेज को केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा संचालित राष्ट्रीय आपदा जवाबी कोष के जरिए वित्त पोषित किया गया है और यह स्वास्थ्य कर्मियों के लिए 50 लाख रुपए का बीमा कवर भी प्रदान करता है।
हालाँकि इसके डिजाइन में एक बड़ी खामियाँ है, जो पीएमजीके बीमा योजना केवल कोविड के कारण जीवन की हानि और कोविड संबंधित ड्यूटी के कारण आकस्मिक मृत्यु को कवर करती है। यह योजना अपने दायरे में, दायरे से उस पर्याप्त मात्रा से सहायता को दूर कर देती है जिसकी अधिकांश स्वास्थ्य देखभाल कर्मियों को सख्त जरूरत होती है, यानी बीमारी से बचे लोगों के चिकित्सा खर्चा के लिए इसकी विशेष जरूरत होती है। उत्तर प्रदेश पुलिस ने सोमवार को कांस्टेबल विजय चौधरी को बिजनौर जिले के चांदपुर इलाके से उनके आवास से गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने इस बात की पुष्टि की है कि वह उन्नाव जिला के बांगरमऊ इलाके में एक किशोर सब्जी विक्रेता की मौत से जुड़ा एक प्रमुख आरोपी है। बांगरमऊ इलाके के भाटपुरी मोहल्ले के मूल निवासी फैजल हुसैन को यूपी पुलिस द्वारा सब्जी मंडी इलाके में उनकी दुकान से उठाए जाने के कुछ ही देर बाद मृत पाया गया था। कोविड लॉकडाउन कर्फ्यू नियमों का उल्लंघन करने के नाम पर लड़के को कथित तौर पर पीट पीट कर मार डाला गया था। तीन लोगों, पुलिस कांस्टेबल विजय चौधरी, सीमावत और होमगार्ड जवान सत्यप्रकाश के खिलाफ 21 मई को पहले फैसल को उसके घर से बाहर भाटपुरी में कथित तौर पर पीटने और फिर पुलिस स्टेशन के भीतर पिटाई करने और हत्या के आरोप के केस में दर्ज किया गया है। पुलिसकर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर मृतक के परिजनों के साथ साथ स्थानीय निवासियों द्वारा सड़कों पर उतरकर उन्नाव बांगरमऊ मऊ हरदोई मार्ग को जाम करने के बाद जाकर ये गिरफ्तारियाँ हुई हैं। अधिकारियों द्वारा मौके पर पहुंचकर मुआवजे के तौर पर 2 लाख रुपए का चेक प्रदान करने और सरकार से 50 लाख रुपए के मुआवजे के लिए अनुरोध करने पर सहमति व्यक्त करने के बाद जाकर यह जाम खत्म किया जा सका और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 26 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के फिर से 2 लाख से ज्यादा दो लाख आठ हजार नौ सौ इक्कीस नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में चार हजार एक सौ सत्तावन मरीजों की मौत हुई है। हालाँकि इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित दो लाख पंचानवे हजार नौ सौ पचपन मरीजों को ठीक किया गया है। देश में कोरोना मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ इकहत्तर लाख सत्तावन हजार सात सौ पंचानवे हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख ग्यारह हजार तीन सौ अट्ठासी लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित नवासी दशमलव छह छह फीसदी यानी दो करोड़ तिरालीस लाख पचास हजार आठ सौ सोलह मरीजों को ठीक किया जा चुका है। इसी के साथ देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर नौ दशमलव एक आठ फीसदी यानी चौबीस लाख पंचानवे हजार पाँच सौ इक्यानवे हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की बीस करोड़ छह लाख बासठ हजार चार सौ छप्पन डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बीस लाख उनतालीस हजार सतासी वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।